जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, आज के समय में हर व्यक्ति पैसों की समस्या को लेकर परेशान है। जो व्यक्ति की इनकम कम है वह व्यक्ति तो परेशान है ही है, साथ ही साथ जिस व्यक्ति की इनकम आय ज़्यादा है वह व्यक्ति भी परेशान है। इसका कारण है कि आज के समय में हर व्यक्ति जो है उससे अधिक चाहता है, जहाँ है वहाँ से ऊपर उठना चाहता है। हर व्यक्ति एक ऐसी दौड़ में लगा हुआ है कि जहाँ पर वह है वहाँ से उसको संतुष्टि नहीं है और कुछ ज़्यादा पाने की वह हमेशा ही कोशिश करता रहता है। कहीं कहीं पर ऐसा भी है कि व्यक्ति वास्तव में इतना ज़्यादा परेशान है कि उसको जो जीवन जीने के लिए बेसिक नीड्स हैं उसके लिए भी संघर्ष करना पड़ रहा है। तो ऐसी कोई भी स्थिति है जहाँ पर आप कुछ अधिक पाना चाहते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा पाना चाहते हैं, तो वहाँ पर आपको आपकी मेहनत का तो जो मिल ही रहा है उसके साथ साथ यदि अधिक चाहिए तो आपको ईश्वरीय कृपा की आवश्यकता पड़ सकती है। यदि आपको ऐसी कोई कृपा प्राप्त हो जाए कि जिससे आप जो चाहते हैं वो पा लें तो बहुत आपको अच्छा लगने लग जाएगा और व्यक्ति इसके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाता है। तो ऐसा ही एक सात्विक उपाय आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि इस उपाय को करने से आप जो चाहते हैं वो आपको अचूक मिल जाएगा। तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तंत्र मंत्र टोने टोटके के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं, अंक शास्त्र, ज्योतिष शास्त्र, व्रत त्यौहार इत्यादि के बारे में भी समय समय पर जानकारी प्रदान करते रहते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी हम इसी चैनल के माध्यम से इसी तरह की जानकारी आपको देते रहेंगे। दोस्तों, यदि आप भी ऐसी उम्मीद रखते हैं कि जो आप लाइफ जी रहे हैं उससे आपकी लाइफ बेहतर हो और जो चीज़ आपके पास में है उससे ज़्यादा यदि आप भौतिक संसाधनों को पाना चाहते हैं तो फिर आप इस उपाय को करें। इस उपाय को करने से आप पर ईश्वरीय कृपा बरसेगी और आप जो चाहते हैं वह चीज़ को आप बहुत ही आसानी से पालेंगे। हो सकता है उससे आप अधिक पालें। तो दोस्तों, आपको करना क्या है, गुरुवार की रात्रि को आपको इस उपाय को करना है। आपके घर में जो पटा हो, उसको जो लकड़े का पटा आता है, कहीं पर कोई और भाषा में बोलते होंगे तो मालूम नहीं है, पटा आता है लकड़े का जो बैठने के लिए होता है, कई बार उस पर रख कर के हम भोजन भी करते हैं, तो वो पटा आप लें, उसको आप पानी से धो करके स्वच्छ कर लें, हो सके तो थोड़ा उस पर गंगा जल आप छिड़क लें। गुरुवार रात्रि को आपको इस क्रिया को करना है और पीले कपड़े में सुहाग की पांच चीज़ें आप उसमें डाल दें। कोई भी पांच चीज़ें सुहाग की आप ले लें, जैसे बिंदी ले लें, कुमकुम ले लें, चूड़ियाँ ले लें, ऐसी कोई भी सुहाग की पांच चीज़ें आप उसमें ले लें और उस पीले कपड़े को आप ठीक ढंग से लपेट दें, उससे हो सके तो उसको बांध दें कि वो फैले नहीं, इस तरीके से आप उसको व्यवस्थित रख दें। और आपके घर की जो पूर्व दिशा हो उस पूर्व दिशा में आप उसको रख दें ज़मीन में और उसके ऊपर उल्टा पटा आप ढाक दें। ये क्रिया आपको गुप्त रीति से करनी है, चुपचाप करनी है। ये वो टोटके होते हैं जिसके बारे में ज़्यादातर लोगों को मालूम नहीं होना चाहिए। बहुत ही गुप्त रीति से करने चाहिए। जितने गुप्त रीति से करेंगे यह टोटके उतना ही विशेष फल आपको प्रदान करते हैं। तो इसको आप इस तरह से रख दें। अब दूसरे दिन शुक्रवार के दिन आप क्या करें, शुक्रवार के दिन सूर्योदय के पश्चात कभी भी, भी आप 10, 11, 12 बजे आप क्या करें, किसी सुहागन स्त्री को अपने घर पे भोजन के लिए बुलाएं। इस क्रिया को आप शुक्रवार के दिन कभी भी कर सकते हैं। भोजन के लिए किसी सुहागन स्त्री को बुलाएं और खीर और पूड़ी ये दो चीज़ अवश्य रखें। सुहागन स्त्री का व्यवस्थित आप उनका पैर धो करके उनको खाना खिलाएं, उनको तिलक लगाएं और इसके बाद में जब वो भोजन कर लें तो आपने जो सामग्री रखी है पटे के नीचे वो लाकर उनको संपूर्ण श्रद्धा के साथ अर्पण करें, ग्यारह रुपये और कोई फल दें और उनके पैर छू करके आप आशीर्वाद प्राप्त करें या आपकी जो कोई इच्छा है वो मन ही मन बोलते हुए उनसे आशीर्वाद प्राप्त करें। आप देखेंगे बहुत जल्द आपके दिन बदल जाएंगे और आप जो चीज़ चाहते थे उसके अनुसार ग्रह परिवर्तित होने लग जाएंगे और ऐसे काम होने लग जाएंगे कि जो आप सोचते थे कि कहीं छः महीना या साल में जाकर के होगा, वो काम देखते ही देखते आपका बन जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।